हेलो एवरीवन, अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है, मैग्नीशियम की कमी है, कॉपर, जिंक की कमी है, उसकी वजह से आपको थकान, कमजोरी, आपके शरीर में दर्द रहता है, आपको काम करने का मन नहीं करता है, हड्डियों में कमजोरी है, हड्डियां वीक होती जा रही हैं, जोड़ों में दर्द होता है, जोड़ों में कटकट की आवाज़ आती है, कार्टिलेज खराब हो रहा है, तो आज इस वीडियो में आपको 5 ऐसी नेचुरल चीज़ें बताऊंगा जिसकी मदद से आप शरीर के अंदर मैग्नीशियम, कैल्शियम, प्रोटीन, मिल्क और कई सारी ऐसी चीज़ों की मदद से आपके शरीर के अंदर ये सभी चीज़ों की कमी को पूरा कर सकते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर लोकेंद्र है। आज के इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा कैसे आप शरीर के अंदर मैग्नीशियम, कैल्शियम और कई सारे इंग्रेडिएंट्स जिनको आप नेचुरल तरीके से पूरा कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपके स्वास्थ्य को फिट रखने के लिए इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी। सबसे पहली चीज दोस्तों जो आपके शरीर के अंदर मैग्नीशियम की पूर्ति करती है, आपको सेवन करना चाहिए दोस्तों नट्स। नट्स, इसके अंदर मैग्नीशियम की बहुत अच्छी मात्रा पाई जाती है और मैग्नीशियम हमारे बोन्स के लिए, हमारी बोन्स की डेंसिटी को मेंटेन करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। जितना अच्छा मैग्नीशियम हमारी हड्डियों के अंदर, शरीर के अंदर होगा, उतनी अच्छी हमारी बोन की डेंसिटी होगी और हमारी हड्डियां मजबूत बनेंगी और जॉइंट से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। तो हमारे शरीर के लिए मैग्नीशियम बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी तत्व होता है, इसलिए मैग्नीशियम आपको ज़रूर उपयोग करना चाहिए। दूसरी चीज़ दोस्तों, विटामिन सी। विटामिन सी हमारे शरीर के अंदर स्किन के लिए, हेयर्स के लिए, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए, सेल्स के लिए, नर्वस सिस्टम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी तब होता है क्योंकि ये कोलेजन के फॉर्मेशन को बढ़ाने में मदद करता है और हमारे हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो अगर आप चाहते हैं कि शरीर के अंदर कैल्शियम, मैग्नीशियम और विटामिन सी की पूर्ति रहे तो आपको नट्स का सेवन जरूर करना चाहिए और आपको फ्लैक्स सीड्स का सेवन जरूर करना चाहिए। विटामिन सी के लिए आप एक लेमन डेली उपयोग कर सकते हैं, एक गिलास पानी के साथ में जरूर उपयोग करना चाहिए। दूसरी चीज दोस्तों, आपको कैल्शियम की बहुत ज्यादा जरूरत होती है शरीर के अंदर और कैल्शियम की पूर्ति करने के लिए आपको लेना चाहिए कच्चा पनीर। कच्चे पनीर के अंदर कैल्शियम की बहुत अच्छी मात्रा होती है और हमारे शरीर की डेली रिक्वायरमेंट 1000 मिलीग्राम होती है। लेकिन कई बार ये होता है कि हम 1000 मिलीग्राम कैल्शियम नहीं ले पाते हैं। एक गिलास दूध भी अगर आप लेते हैं तो उसके अंदर भी 1000 मिलीग्राम कैल्शियम नहीं होता है। अगर आपको कैल्शियम की पूर्ति करना है शरीर के अंदर तो पनीर और ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जरूर उपयोग करना चाहिए। लेकिन जो लोग कैल्शियम नेचुरल तरीके से नहीं ले पाते हैं, कैल्शियम की कमी बहुत ज्यादा हो चुकी है, ऐसी कंडीशन में आपको मैं रिकमेंड करना चाहूंगा फाइटिका ब्रांड का ये स्ट्रॉन्ग वन टैबलेट्स।
इसके अंदर आपको कई सारी चीज़ें मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको calcium, magnesium, zinc, copper, vitamin K two और साथ ही साथ आपको विटामिन डी थ्री मिल जाता है। विटामिन डी थ्री हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो सनलाइट से मिलता है, लेकिन हम सनलाइट में नहीं बैठ पाते हैं, उसकी वजह से शरीर के अंदर विटामिन डी थ्री की भी कमी हो जाती है। विटामिन डी थ्री का एक और बढ़िया काम होता है, ये हमारे शरीर के अंदर कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन को बढ़ा देता है। तो अगर आप कैल्शियम ले रहे हैं तो आपको विटामिन डी थ्री लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जो फाइटिका ब्रांड के इस स्ट्रॉन्ग बोन टैबलेट्स के अंदर आपको ऑलरेडी दिया गया है। ये आपकी हड्डियों को स्ट्रेंथन करता है, जॉइंट्स को मजबूत बनाने में मदद करता है, ये मसल्स को स्ट्रेंथन करता है, ये आपके मसल्स को मेंटेन करने में, मजबूत बनाने में मदद करता है। मैग्नीशियम की अगर हम बात करें तो आपके कार्टिलेज को रिपेयर करने में मदद करता है और ये हमारी डेंसिटी को, हड्डियों की डेंसिटी को मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। इसके अलावा ये जॉइंट्स के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। कैल्शियम हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये हमारे नर्व्स के नॉर्मल फंक्शंस के लिए ज़रूरी है, सेल्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, मसल्स और हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा कैल्शियम की ज़रूरत होती है। इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें मिल जाती हैं। अगर हम बात करें इस टैबलेट्स को कैसे सेवन करना चाहिए, इसे सुबह नाश्ते के बाद एक टैबलेट्स उपयोग कर सकते हैं और शाम को भी आप इसका एक टैबलेट खाना खाने के बाद उपयोग कर सकते हैं। इसके अच्छे रिजल्ट्स देखने के लिए आपको ये दो से तीन महीने तक जरूर उपयोग करना चाहिए। अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं, इसके लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है, जहां से आप इजीली इसे बाय कर सकते हैं। तीसरी चीज दोस्तों जो आपको आपकी डाइट में इंक्लूड करनी चाहिए, प्रोटीन। प्रोटीन हमारी हड्डियों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और ये हमारे मसल्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो आपको पीनट और चने के अंदर मिल जाता है। अगर आप चना फुला करके खाते हैं तो प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है, या फिर आप बहुत अच्छी मात्रा में अगर आप पीनट का सेवन करते हैं उसमें भी आपको बहुत अच्छी मात्रा में प्रोटीन मिल जाता है और प्रोटीन की मदद से हमारी हड्डियां और हमारी मसल्स मजबूत होती हैं, जिसकी मदद से आपके शरीर से कई सारी प्रॉब्लम्स दूर होना स्टार्ट हो जाएंगी, थकान, कमजोरी जैसी प्रॉब्लम्स दूर होना स्टार्ट हो जाएंगी। करने का मन नहीं करता है, हड्डियों में कमजोरी है, हड्डियां वीक होती जा रही हैं, जोड़ों में दर्द होता है, जोड़ों में कटकट की आवाज़ आती है, कार्टिलेज खराब हो रहा है और हमारी हड्डियां मजबूत बनेंगी और जॉइंट से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। आप अगर पीनट खाते हैं, अगर आप पीनट का सेवन करते हैं, उसमें भी आपको बहुत अच्छी मात्रा में प्रोटीन मिल जाता है और प्रोटीन की मदद से हमारी हड्डियां और हमारी मसल्स मजबूत होती हैं, जिसकी मदद से आपके शरीर से कई सारी प्रॉब्लम्स दूर होना स्टार्ट हो जाएंगी, थकान, कमजोरी जैसी प्रॉब्लम्स दूर होना स्टार्ट हो। साथ ही साथ आपको उपयोग करना चाहिए मिल्क।
मैग्नीशियम, कैल्शियम और कई सारे इंग्रेडिएंट्स जिनको आप नेचुरल तरीके से पूरा कर सकते हैं। दिन में एटलीस्ट आपको एक गिलास दूध ज़रूर उपयोग करना चाहिए। अगर आपके शरीर के अंदर थकान, कमजोरी, वीकनेस रहती है, कैल्शियम की कमी है, तो आपको एक गिलास दूध एटलीस्ट ज़रूर उपयोग करना चाहिए। जिनको दूध से एलर्जी नहीं है वो रात के समय लें, और जिनको दूध से एलर्जी है या रात के समय पर लेने से उनको प्रॉब्लम होती है तो कोशिश करें वो सुबह के टाइम पर लें, बहुत इफेक्टिव और बहुत ही बढ़िया होता है ये। साथ ही साथ आपको दोस्तों इसके अलावा योगा और एक्सरसाइज करनी चाहिए। योगा से हमारे शरीर के अंदर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स को दूर किया जा सकता है। एक्सरसाइज भी आपको ज़रूर करनी चाहिए क्योंकि एक्सरसाइज की मदद से कई सारी प्रॉब्लम्स को ठीक किया जा सकता है। एक्सरसाइज से हमारा डाइजेशन ठीक रहता है, हमारी स्किन अच्छी रहती है, हमारा ऑल ओवर हेल्थ बहुत ही मजबूत रहता है। ये कोलेस्ट्रॉल, इसकी मदद से ब्लड शुगर मेंटेन हो सकता है, कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है और योगा की मदद से भी आपकी कई सारी प्रॉब्लम्स को दूर किया जा सकता है। तो अगर आप चाहते हैं शरीर से कैल्शियम की कमी दूर हो जाए, थकान, कमजोरी, वीकनेस जैसी प्रॉब्लम्स हो जाएं, तो आपको ये ज़रूर उपयोग करना चाहिए। बहुत ही नेचुरल है, आसानी से आप इन्हें उपयोग कर सकते हैं और इनके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं हैं। सो फ्रेंड्स, ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर ये वीडियो आपको, अगर आपको लगता है ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह के किसी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching, have a nice day.